Hello dear students, welcome to New Light Convent School online classes. Today I am going to teach you Hindi class 8th chapter second. Second chapter का शीर्षक है हीरे मोती। इस लेसन का नाम है हीरे मोती। यह जो लेसन है इसमें यूनान की एक लोक कथा बताई जा रही है, एक स्टोरी सुनाई जा रही है। वह यूनान देश की एक लोक कथा है। इस स्टोरी में यह बताया जा रहा है कि एक कस्बे का चौराहा है, एक गांव का एक चौराहा है। वहाँ पर कॉर्नर पर एक पैबंद वाले वस्त्र पहने, पैबंद वाले मीन्स ये फटे हुए कपड़े जो सिल दिए जाते हैं, वैसे कपड़े पहने हुए बेहद दाढ़ी वाला व्यक्ति, बड़ी बड़ी दाढ़ी वाला व्यक्ति उस कस्बे के कॉर्नर पर बैठा हुआ है, चौराहे पर बैठा हुआ है और जोर जोर से चिल्ला रहा है कि जो निकलने वाले व्यक्ति हैं उनसे कह रहा है तुम लोग जो चाहोगे वह पालोगे। चलो देखते हैं हम अपनी स्टोरी क्या है। एक प्राचीन प्राचीन यूनानी लोक कथा है, एक पुरानी यूनान की एक लोक कथा है। किसी कस्बे के चौराहे पर पैबंद वाले वस्त्र पहने, एक कस्बे के चौराहे पर एक फटे हुए सिले हुए वस्त्र पहने हुए बेहद बड़े दाढ़ी बाल वाला एक जर्जर बूढ़ा हाथ उठा उठाकर जोर जोर से चिल्लाकर कह रहा था, जो चाहे सो पाए पाए। एक बूढ़ा व्यक्ति है, फटे हुए कपड़े सिले हुए कपड़े पहने हुआ है और हाथ उठाकर चिल्ला चिल्ला कर कह रहा है कि जो चाहोगे वह पालोगे। लोग उसकी ओर देख देखते मुस्कुरा पड़ते और चल देते। उसकी दीनहीन दशा देखकर लोगों को सहज विश्वास हो जाता था कि वह पागल है, पागल कुछ भी कह बक सकता है। वह व्यक्ति जब ऐसे करके चिल्ला रहा है तो रास्ते से निकलने वाला प्रत्येक व्यक्ति उसकी दीनहीन मीन्स गरीबी वाली दशा देखकर, बुरी दशा देखकर सब लोग समझ जाते थे कि वह व्यक्ति पागल है और पागल तो कुछ भी कह सकता है। वह बार बार चिल्ला रहा था पर कोई उस पर ध्यान नहीं देता था। सब उसकी उपेक्षा कर आगे बढ़ते जा रहे थे। वह व्यक्ति चिल्ला रहा था लेकिन निकलने वाला कोई भी व्यक्ति उस पर ध्यान नहीं दे रहा था। सब लोग उसको इग्नोर करते चले जा रहे थे और अपने काम से आगे बढ़ते चले जा रहे थे। कुछ देर तक चिल्ला चिल्ला कर इस बात को कहने के बाद उसने चीखना शुरू कर दिया। जब कोई व्यक्ति उसकी बात नहीं सुन रहा था, उसको इग्नोर करते हुए चले जा रहे थे, तो इस व्यक्ति ने चिल्लाना और तेज चिल्लाना शुरू कर दिया। बेवकूफ़ों मेरी बात सुनो, जो चाहे सो पाओ। बेवकूफ़ों, अरे बेवकूफ़ों मेरी बात तो सुन लो, तुम लोग जो चाहोगे वह पालोगे। उसने अपनी बात को बहुत कड़वे ढंग से कहना शुरू कर दिया। जब किसी ने उसकी बात नहीं सुनी तो उसने अपनी बात को बहुत बुरी तरह से कहना शुरू कर दिया। तब तक क्या होता है, एक नौजवान रुक गया। एक नौजवान व्यक्ति वहां से निकल रहा था, उसको देखकर वह वहां पर रुक गया। कुछ देर तक उसका तमाशा देखने के बाद वह उसके पास गया। कुछ देर तक वह देखता रहा कि व्यक्ति चिल्ला रहा है, क्या कह रहा है, एक तमाशा सा देखता रहा उसका। फिर उसके बाद वह व्यक्ति उसके तरफ़ जाने लगा। अंततः अंत में क्या होता है, एक नौजवान को आकृष्ट देखकर, एक नौजवान युवक को अपनी ओर आता हुआ देखकर वह पागल खुश हो गया। अरे, अभी तक तो मेरी बात कोई नहीं सुन रहा था, लेकिन यह युवक मेरे पास आ रहा है। और ऐसी शान के साथ बोला, मानो कि दुनिया की हर वस्तु उसकी मुट्ठी में है। बोल क्या चाहता है? और इस तरह से बोला, बहुत शान से बोला, ऐसा लग रहा था कि दुनिया की सारी चीज़ें उसके पास हैं। वह व्यक्ति जो मांगेगा तो वह बूढ़ा व्यक्ति, गरीब व्यक्ति उसको सब कुछ दे देगा। ऐसे करके उसने कहा कि बोल क्या चाहता है? नेक्स्ट पैराग्राफ। युवक मुस्कुराया। उसको लगा वह सचमुच पागल है। व्यंग से पूछा, क्या जो भी मैं चाहूँगा तुम दे दोगे? नहीं, जो भी तुम चाहोगे पालोगे, बूढ़े ने तपाक से कहा। युवक मुस्कुराया, युवक हंसा और उसने सोचा मन में कि अरे सचमुच ये पागल है और हँसते हुए उससे पूछा, क्या मैं जो मांगूँगा क्या तुम वो मुझको दे दोगे? तब बूढ़े ने, उस बूढ़े व्यक्ति ने तुरंत उत्तर दिया, मैं दूँगा नहीं तुमको, जो तुम चाहोगे वह तुम स्वयं ही पालोगे। जो चीज़ तुम चाहते हो, जिस वस्तु की तुम, जिस वस्तु को पाने की तुम्हारी इच्छा है वह तुमको स्वयं ही मिल जाएगी। वह नवयुवक बोला, वह कैसे मिल जाएगी मुझे, वह कैसे? पहले तुम यह बताओ कि तुम चाहते क्या हो। तब उस दीनहीन व्यक्ति ने कहा, पहले तुम अच्छा ये बताओ कि तुम चाहते क्या हो। मैं हीरे मोती चाहता हूँ। युवक ने मज़ाक में कहा। युवक मज़ाक में बोल दिया कि चलो मैं हीरे मोती चाहता हूँ, बताओ क्या तुम मुझे हीरे मोती दे दोगे? वह गरीब व्यक्ति बोला, पा सकते हो। वह दीनहीन बोला, हीरे मोती तुम्हारे चरणों पर लौट सकते हैं। वह दीनहीन व्यक्ति बोला, हीरे मोती तो तुम्हारे चरणों पर लौट सकते हैं। कि हीरे मोती कौन सी बहुत बड़ी चीज़ है, हीरे मोती तो तुम्हारे चरणों पर खुद ही आ जाएँगे, तुम्हारे पास खुद ही आ जाएँगे। तो वह व्यक्ति बोला, बताओ कैसे, क्या तुम दोगे? मेरे पास खुद चलकर कैसे आ जाएँगे हीरे मोती? अरे मुझे हीरे मोती की प्राप्ति कैसे हो जाएगी, क्या तुम मुझे दोगे? बताओ। हाँ, एक हीरा और एक मोती मैं तुमको दूँगा। फिर वह बूढ़ा व्यक्ति बोला, वह गरीब व्यक्ति बोला, हाँ एक हीरा और एक मोती मैं तुमको दूँगा, फिर उससे तुम चाहे कितने भी पा लेना, जितने भी तुम्हें पाने की इच्छा हो जितने पा लेना, जितने भी तुम्हें पाने की इच्छा हो हीरे मोती वह तुम सभी पा सकते हो, लाओ दो। युवक ने टोली कर हंसने लगा। यह युवक था देखकर उसको हंसने लगा, अरे भाई दो तुम्हारे पास हीरे मोती हैं तो तुम मुझको दो मोती और हीरे। हाँ सुन, उस बूढ़े व्यक्ति ने कहा, हाँ सुन, मैं तुझे एक हीरा कर्म का देता हूँ और दूसरा हीरा, दूसरा मोती समय का देता हूँ। मैं तुम्हें एक हीरा कर्म का देता हूँ और दूसरा मोती समय का, इनको संभाल कर रख ले, जा अब तू सब पाएगा। तो उस दीनहीन व्यक्ति ने क्या कहा, मैं तुम्हें एक हीरा कर्म का देता हूँ और दूसरा मोती समय का, मैं तुम्हें कर्म और समय की शिक्षा दे रहा हूँ। इसका मीन्स ये है, इसको तुम संभाल कर रख लो, अब तुम जो चाहोगे वह तुम पालोगे।
वह युवक उसकी बात पर हंस पड़ा और उसे बेवकूफ़ समझता आगे बढ़ गया। अरे ये तो बेवकूफ़ है, क्या बात कर रहा है, कर्म समय समय कर्म। कुछ आगे जाने पर उसका माथा ठनका, कुछ आगे गया तो उसने सोचा कि एक हीरा कर्म का और एक मोती समय का। अचानक युवक की छठी इंद्री जाग गई। अचानक युवक का सिक्स सेंस जागा। उसने सोचा कि यह व्यक्ति क्या कह रहा है। कर्म और समय, समय और कर्म। उस व्यक्ति की छठी इंद्री जागी। उसने सोचा कि कर्म समय, समय कर्म, यह व्यक्ति आखिर क्या कह रहा है। उसने विचार किया। बच्चों, आप लोगों को मालूम होगा हम लोग के पास पांच इंद्रियां होती हैं, नेत्र, नाक, जीभ, कान और त्वचा। छठी इंद्री जो होती है वह हमको दिखाई नहीं देती है। वास्तव में यही हीरा मोती, मोती हीरा है और सचमुच जिनके पास यह वह सब कुछ पा सकता है। इस ज्ञान बोध के साथ ही वह युवक मान गया, वह दीनहीन पागल नहीं था। बच्चों, उस गरीब व्यक्ति ने उस नवयुवक को कर्म और समय की शिक्षा जी दी। उस नवयुवक को मोटिवेट किया कि तुम हीरे और मोती के चक्कर में मत पड़ो कि मुझे पैसा मिल जाए, मुझे हीरे और मोती मिल जाए। तुम कर्म और समय की वैल्यू को समझो। कर्म से बच्चों क्या तात्पर्य है? मनुष्य जैसा कर्म करता है वैसा ही फल भोगता ही है। आप लोगों को मालूम ही होगा, कहा भी गया है जैसा बीज बोओगे वैसे ही फल की प्राप्ति होगी। श्री कृष्ण जी ने भी कहा है, कर्मण्य अधिकारस्ते माँ फलेषु कदाचन। कर्म करो लेकिन फल की इच्छा मत करो। अगर आप अच्छा कर्म करेंगे, परिश्रम से काम करेंगे तो उसका रिजल्ट भी अच्छा ही होगा। और समय से क्या तात्पर्य है? समय धन से भी ज़्यादा कीमती होता है, क्योंकि धन को खर्च करके वापस भी प्राप्त किया जा सकता है, लेकिन समय किसी की प्रतीक्षा नहीं करता है। गया हुआ समय कभी कभी वापस भी नहीं आता है। बच्चों, अगर कोई भी व्यक्ति के मन में जिस काम को करने की लगन है तो वह जरूर उसमें सफल होगा। जिस तरह से समय जिस तरह से समय निरंतर चलता रहता है, उसी तरह से हम सभी लोगों को निरंतर कुछ ना कुछ सीखते रहना चाहिए। यह गरीब व्यक्ति ने इस नवयुवक को यही शिक्षा दी, इसी ज्ञान का बोध कराया कि तुम कर्म की कीमत जानो, समय की कीमत जानो, परिश्रम से काम करो और समय का सही से सदुपयोग करो, तुम्हें निश्चित ही सफलता प्राप्ति होगी और तुम जो भी चीज़ चाहोगे तुम्हें उस इच्छित वस्तु की प्राप्ति हो जाओगे। जितने ऊंचाइयों तक जाना चाहोगे, अगर तुम सही से समय का सदुपयोग करोगे, मन से काम करोगे तो तुम ऊंचाइयों को जरूर छू लोगे। यूनानी लोक कथा यहीं समाप्त हो जाती है। यह प्राचीन कथा इस बात का प्रमाण है कि वास्तव में मनुष्य सब कुछ पा सकता है और वह तो अवश्य पा सकता है जिसके पास कर्म और समय के हीरा मोती है। वास्तव में मनुष्य सब कुछ पा सकता है और कैसे पा सकता है? अगर व्यक्ति कर्म और समय का सही से सदुपयोग करेगा तो व्यक्ति इस दुनिया में हर चीज की प्राप्ति कर सकता है।
नेक्स्ट पैराग्राफ, ये कहाँ मिलते हैं? कर्म और समय ये मिलते कहाँ हैं आखिर? इनकी कीमत क्या है और इनकी कीमत क्या है? क्या ये पैसे से मिलते हैं क्या? कर्म उस प्रत्येक के पास मुफ़्त में होता है जो शरीर से स्वस्थ है। कर्म और समय ना ही पैसे से मिलते हैं, ना ही इसकी कोई कीमत है। यह हर स्वस्थ व्यक्ति के पास मिलता है, मुफ़्त में मिलता है। जो व्यक्ति स्वस्थ होगा वो मन से, मेहनत से, लगन से काम कर पाएगा और उसको निश्चित ही सफलता मिलेगी। और समय भी मुफ़्त में मिलता है। समय कोई पैसे से खरीदता है? नहीं ना। ना ही कर्म कोई पैसे से खरीद सकता है, ना ही समय कोई पैसे से खरीद सकता है। समय तो निरंतर चलने वाला होता है और एक बार गया हुआ समय फिर दोबारा वापस नहीं आया आता है। इसलिए ये दोनों वस्तुएँ मनुष्य के पास होती हैं, प्रत्येक मनुष्य के पास होती हैं और ये मुफ़्त होती हैं। बिना किसी लागत के दोनों वस्तुएँ हर एक मनुष्य के पास होती हैं, चाहे वह गरीब, चाहे वह अमीर, पढ़ा लिखा हो या अनपढ़। अगर वह मनुष्य मनुष्य है तो यह दोनों चीज़ उसके पास है। इनके बल पर मनुष्य सब कुछ पा सकता है। यह यूनानी लोक कथा जहाँ समाप्त होती है, वहीं से मनुष्य का एक नया जीवन शुरू होता है। ये जो यूनानी लोक कथा है, इसमें कर्म और समय का बहुत अधिक महत्व बताया गया है। व्यक्ति को परिश्रम से, लगन से, मेहनत से अपने काम की, काम को करना चाहिए। मनुष्य जो लक्ष्य चाहता है, मनुष्य पहले अपना लक्ष्य को चुन ले, फिर उस लक्ष्य को बहुत अधिक परिश्रम के साथ समय का सही से सदुपयोग करके करे तो वह व्यक्ति उस काम में ज़रूर सफल होगा। वहीं से व्यक्ति का एक जब जब जो व्यक्ति कर्म और समय की कीमत समझ लेगा, वहीं से व्यक्ति का एक नया जीवन शुरू हो जाएगा। अगर इस कथा का मर्म देखा जाए तो यह संसार की सबसे प्रेरणादायक कथा है। यह मनुष्य की इस इच्छा की पूर्ति करती है जो चाहे सो पाए। अगर मनुष्य के पास कर्म और समय है, कर्म और समय सबके पास होता है, इसके बावजूद लोग अभावग्रस्त हैं। इसमें, इस कहानी में यह बताया जा रहा है कि मनुष्य जो, जो भी मनुष्य इस संसार का के प्रत्येक मनुष्य के पास कर्म और समय की कीमत होनी चाहिए, फिर भी लोग इसकी कीमत नहीं समझते हैं और लोग खुद को अभावग्रस्त समझते हैं, खुद को ये समझते हैं कि मेरे पास इस चीज़ की कमी है, मेरे पास उस चीज़ की कमी है, जबकि मनुष्य के पास किसी भी चीज़ की कमी नहीं होती है। कमी सिर्फ होती है मेहनत करने की, परिश्रम करने की। मनुष्य अगर लगन से, परिश्रम से कोई काम करेगा तो मनुष्य को वह सभी चीज़ मिल जाएँगी जिस जो भी वह पाना चाह रहा होगा। यह एक मोटिवेशनल स्टोरी है। जिस तरह से यह गरीब व्यक्ति इस नौजवान को मोटिवेट कर रहा है कि तुम कर्म और समय की कीमत जानो, हीरे मोती तो तुम्हारे पास अपने आप आ जाएँगे। नेक्स्ट पैराग्राफ, आखिर क्यों? मुझे ब्रिटेन की एक लोक कथा याद आती है। इसके बाद एक लोक कथा और बताई जा रही है। यह कथा मेरे दादी बड़े चाव से सुनाया करती थी। लेखक कह रहा है, इस एक एक लोक कथा तो उसने सुना दी लेखक की। फिर लेखक दूसरी लोक कथा बता रहा है कि एक कथा उसकी दादी उसको बड़े चाव से सुनाया करती थी। क्या थी वो कथा? एक ईसाई बराबर बड़ी पवित्र भावना से महाप्रभु यीशु महान का स्मरण किया करता था। एक दिन एक फरिश्ता उसके पास आया और बोला, मैं तुम तुम पर बहुत प्रसन्न हूँ, जो चाहो सो मांगो। एक नवयुव, एक युवक था, वह भगवान यीशु यीशु का स्मरण किया करता था। तो भगवान यीशु ने खुश होकर उसके पास एक देवदूत भेजा, एक फरिश्ता भेजा और उस फरिश्ते ने उस व्यक्ति से कहा कि तुम्हें क्या वर चाहिए, मांगो, मैं तुम्हें वह वर दूँगा। तुम जो चाहोगे, जो मांगोगे वह मैं तुम्हें दूँगा। वह बोला, ऐसा वर दो जीवन में मैं कोई दुख कभी ना पाऊँ। मुझे ऐसा वर दे दो जो मैं जीवन में कभी भी कोई दुख ना पाऊँ। फरिश्ता उदास हो गया। फिर वह बोला, मैं यह वर तुमको दे सकता हूँ, तुमको एक, तुम एक काम करो, पहले ऐसे घर का पता करो जहाँ कोई दुख ना आया हो, उसके बाद मैं यह वर तुमको दे दूँगा। मैं यह वर तुमको दे तो दे, दे तो दूँगा, लेकिन तुम इस संसार में कोई ऐसे घर का पता लगाओ जहाँ पर कोई दुख ना हो। जो तुम मुझसे यह वर मांग रहे हो कि मुझे ऐसा वर दे दो जो मैं जीवन में कभी दुखी ना हूँ, तो मुझे कोई ऐसा घर बता दो जहाँ पर कोई दुख ना हो। यीशु भक्त मान गया। वह घर घर भटकने लगा, सालों साल भटकता, पर उसको कोई ऐसा घर ना मिला जहाँ कोई दुख दुख ना हो। कुछ दिन बाद फरिश्ता फिर से आया, उससे पूजा पूछा, पता किया? हाँ, एक भी घर दुख से खाली नहीं है। जब उसने पूछा फरिश्ते ने, तुमने पता किया कोई घर तुमको ऐसा मिला जो दुख से खाली हो? तब वह यीशु भक्त बोला, हाँ मैंने पता किया, लेकिन एक भी घर, कोई भी घर मुझको ऐसा नहीं मिला जो दुख से खाली था। कि सभी के पास कुछ ना कुछ दुख था, किसी के पास कम था तो किसी के पास ज्यादा था, लेकिन कोई भी व्यक्ति ऐसा नहीं था जिसके पास दुख ना हो, जो दुखी ना हो। नेक्स्ट पैराग्राफ, उसने अपनी मांग वापस ले ली। फिर यीशु भक्त ने अपनी मांग को वापस ले लिया कि नहीं, मुझे ये वर नहीं चाहिए। इस कथा का आशय एकदम स्पष्ट है, संसार में दुख सब पर पड़ते हैं, संसार में सभी दुखी हैं। भला ऐसा कौन सा व्यक्ति या घर है जहाँ दुख नहीं आया हो? दार्शनिक अरस्तु का तो एकदम स्पष्ट कथन है और उसका यह कथन एक चुनौती के रूप में भी है कि संसार का कोई मनुष्य ऐसा नहीं है जो दुखी ना हो, अभावग्रस्त ना हो। संसार का कोई भी व्यक्ति ऐसा ना हो जो जिसके पास कोई कमी ना हो। सभी व्यक्ति के पास कुछ ना कुछ कमी ज़रूर रहती है। कोई किसी के पास कम होती है, किसी के पास ज़्यादा होती है। कोई भी व्यक्ति पूर्णतः संपन्न नहीं है। संसार का हर व्यक्ति किसी न किसी बात को लेकर, किसी न किसी समस्या के कारण दुखी है या किसी न किसी बात को लेकर दुखी है। कोई ना कोई समस्या ज़रूर है। कोई पैसे से दुखी है तो कोई शरीर से दुखी है तो कोई किसी और चीज़ से दुखी है। उसे कुछ ना कुछ अभाव अवश्य है। इसलिए इस कारण कोई हिरास अथा हताश निराश, इस कारण कोई निराश हताश नहीं बैठता है। वह कुछ ना कुछ अवश्य करता रहता है। यह प्रत्येक व्यक्ति संघर्षरत है। यह सोचकर कोई व्यक्ति हताश नहीं बैठता बैठता है कि मैं दुखी हूँ, मेरे पास इस चीज़ की कमी है, अब मैं मेहनत नहीं करूँगा, ऐसा नहीं है। व्यक्ति कंटिन्यू कुछ ना कुछ वर्क करता रहता है। इस कारण आप दुखी हैं, आपको कोई अभाव है तो आप चिंतित क्यों हैं? आप में कोई कमी है क्या? दुखी क्यों हैं आप? आपने अपने आसपास अपने आसपास चारों ओर आँखें उठाकर देखिए, हर व्यक्ति दुखी है। उसके पास किसी ना किसी बात की कमी है। यह बात अलग है, उसकी समस्या आपसे मिलती ना हो, कारण एक सा ना हो, पर है तो पर है तो वह आपकी तरह परेशान और चिंतित। इसलिए आपको हताश उदास होने की आवश्यकता नहीं है। आपके पास दो अनमोल वस्तुएँ हैं, कर्म और समय। फिर वही बात यहाँ पर आ जाती है। कोई व्यक्ति अगर दुखी है, परेशान है, किसी चीज़ का अभाव है, तो ये तो एक प्रकृति का नियम है। कोई व्यक्ति संपूर्णता संपन्न नहीं है, सब किसी न किसी के पास कोई ना कोई चीज़ की कमी है। लेकिन अगर आपके पास कर्म और समय का सही से सदुपयोग करने का विवेक है, सही से शक्ति है, तो आपके पास हर वो इच्छा पूर्ति होगी आपकी आपकी हर एक इच्छा पूर्ति होगी। अगर आपने कर्म और समय का सही से उपयोग करना सीख लिया। यह दो एक अनमोल वस्तुएँ हैं। यह इस प्रकार से बेयरर चेक है जो आप जब भी चाहें उसको बुना भुना सकते हैं। बेयरर चेक जो होती है, इसका मतलब ये होता है बेयरर चेक को कोई भी लेकर चला जाए उसको पैसे मिल जाएँगे। तो यह कर्म और समय एक बेयरर चेक है जिसको कोई भी व्यक्ति कोई भी व्यक्ति इससे अपना रिजल्ट पा सकता है और उसकी कीमत पा सकता है। मीन्स अगर अच्छा अच्छा परिश्रम अच्छा करेगा तो उसका रिजल्ट भी अच्छा होगा। कर्म का सही से सदुपयोग करेगा तो उसका रिजल्ट भी अच्छा होगा। अब कितना क्या मिलेगा, अब कितना मिलेगा वह तो आपकी, आप पर और आपके कर्मों पर निर्भर करता है और कितना कर्म आपने किया है। अब आपको कितना मिलेगा, अब आप सोचो कि आप कम कम परिश्रम करो, समय का सही से सदुपयोग ना करो और आप सोचो कि हमें अच्छा रिजल्ट मिले, ऐसा तो नहीं होगा। आप जैसा कर्म करेंगे तो आपको उसका फल भी वैसा ही मिलेगा। जितना समय आपने लगाया है उतनी कीमत आपको अवश्य मिलेगी। इसमें बेईमानी या हेरा फेरी का कोई भी प्रश्न नहीं है। इसमें कोई बेईमानी और हेरा फेरी वाला कोई प्रश्न नहीं है कि आप कम वर्क ज़्यादा करो और आपको उसका रिजल्ट कम मिले, ऐसा नहीं होता। वर्क ज़्यादा करा, वर्क अच्छा किया, समय का सही सदुपयोग करा तो उसका रिजल्ट भी अच्छा ही होगा।
प्रकृति सबसे ईमानदार है, प्रकृति बहुत ईमानदार है। जो व्यक्ति जैसा करता है वैसा ही उसको मिलता है। अगर आप आम का पेड़ लगाओगे तो आपको आम ही मिलेंगे। कहते नहीं है कि बबूल का पेड़ लगाया और आम की इच्छा कर रहे हैं, ऐसा नहीं होगा। अगर बबूल का पेड़ लगाया है तो आपको बबूल ही मिलेंगे, कांटे ही मिलेंगे, आपको आम नहीं मिल सकते हैं। इस इस तरह से जो वर्क आप जैसा वर्क करोगे आपको उसका रिजल्ट उसके अकॉर्डिंग ही मिलेगा। प्रकृति सबसे ईमानदार है, वह प्रत्येक को उसके कर्म का समय का पूरा पूरा मूल चुकता करती है। इसमें किसी प्रकार की बेईमानी या हेरा फेरी का सवाल नहीं है। प्रकृति सबसे ईमानदार है, जितना आप कर्म करेंगे, समय लगाएँगे, उसकी कीमत फल के रूप में आपको अवश्य मिलेगी। सब कुछ कर्म और समय पर निर्भर है। प्रत्येक मनुष्य जैसा कर्म करता है और जितना समय लगाता है उसी का फल पाकर रहता है। बबूल बोकर आप आम का आनंद नहीं पा सकते, मैंने भी बताया था ना, बबूल बोकर, बबूल का पेड़ बोकर आप ये नहीं सोच सकते कि हमें आम मिल जाएँगे। आप जो कुछ भी बनना चाहते हो, जैसा कर्म वैसा कर्म करना पड़ेगा, जैसा बनना चाहते हो वैसा ही आपको परिश्रम करना पड़ेगा, आपको और वैसा ही समय लगाना होगा। जो काम जितने समय में पूरा होगा, अगर कोई काम करने में आपको ज़्यादा समय लगेगा तो उसको आप कम समय में नहीं निपटा सकते हो। अगर आप कम समय में पूरा करोगे तो आपको उसका रिजल्ट अच्छा नहीं मिलेगा। जब तक आप ऐसा नहीं करेंगे तब तक आप अपनी इच्छा, अपना सपना पूरा नहीं कर सकते। अगर आप सोचते हैं कि किसी चमत्कार बल या पूजा पाठ अथवा मंत्र से ऐसा हो जाएगा तो ये आपकी भूल है। बच्चों, जैसे कि बहुत से लोग कहते हैं कि हमने एग्ज़ाम है और मैंने पढ़ाई नहीं की है, भगवान मुझे पास कर दे। बेटा ऐसा नहीं होता है। आप जैस जितनी जितना मेहनत करेंगे एग्ज़ाम में, जैसी पढ़ाई करेंगे वैसा ही आपको रिजल्ट मिलेगा। कोई पूजा पाठ तंत्र मंत्र कुछ नहीं कर सकते हैं। कर्म और समय दो अनमोल वस्तुएँ हैं, इसका सही से सदुपयोग करोगे तो आपको उसका रिजल्ट उसी के अकॉर्डिंग मिलेगा। प्रकृति का नियम है कर्म करो और फल पाओ। प्रकृति का भी नियम है कर्म करोगे तो फल पाओगे। समय लगाओ और इसकी कीमत उससे ले लो। सही समय लगाओगे तो उसकी कीमत तुम्हें उसके अकॉर्डिंग ही मिल जाएगी। कभी भी किसी भी आदमी का किया गया कोई भी कर्म, दिया गया समय, चाहे वे अच्छे काम के लिए हो या बुरे काम के लिए, व्यर्थ नहीं जाएगा। अगर व्यक्ति चाहे कर्म दो तरह के होते हैं, अच्छे कर्म और बुरे कर्म। अगर आप अच्छे कर्म में समय देंगे तो आपको उसका रिजल्ट अच्छा मिलेगा, उसका परिणाम अवश्य अच्छा होगा। और अगर आप बुरे कर्म में समय देंगे तो उसका रिजल्ट भी बुरा होगा। ऐसा नहीं होगा आप अच्छा काम करें और उसका रिजल्ट बुरा हो, और बुरा काम करें उसका रिजल्ट अच्छा हो, ऐसा नहीं होगा। अपराध करने वाला भी तो आखिर कर्म ही करता। जो व्यक्ति अपराध करता है, जो व्यक्ति बुरे काम करता है, उसका रिजल्ट वो भी तो आखिर कर्म करता है ना। कोई चोरी करने वाला व्यक्ति चोरी कर रहा है, ऐसा तो नहीं वो बिना मेहनत के चोरी कर ले रहा है, लेकिन उसका कर्म कैसा है, उसका कर्म अपराधी प्रवृत्ति का है। तो अपराध करने वाला भी करने वाला भी तो आखिर कर्म करता है और अपना समय लगाता है और समय भी लगाता है, तभी तो उसका फल पाता है। लेकिन बात, यह बात अलग है, बाद में उसका परिणाम बुरा हो या अच्छा हो, बुरे रूप में सामने आता है, फिर भी अपने कर्म और समय का तो वह तत्कालिक मूल पाता है। अगर वह व्यक्ति अच्छे काम के लिए समय लगा रहा है तो अच्छा परिणाम पाएगा, बुरे बुरे कार्यों के लिए समय लगा रहा है तो उसको तुरंत ही बुरा बुरा परिणाम मिलेगा। कर्म की क्षमता और समय सबके पास है, कर्म और समय सभी के पास है, इनका उपयोग कर प्रत्येक व्यक्ति को जो चाहे सो पा सकता है। मैंने आपको पहले भी बताया था, व्यक्ति कोई भी इस दुनिया में कोई भी चीज़ इम्पॉसिबल नहीं है। व्यक्ति जो चाहेगा अपनी सच्ची लगन से, सच्ची मेहनत से वह वस्तु उसके पास होगी। वह परिश्रम से कोई भी चीज़ को पाना चाहेगा, परिश्रम, सच्ची लगन, मेहनत और समय का सही सदुपयोग करके कोई भी चीज़ हासिल करना चाहेगा, वह इच्छित वस्तु उसके पास से होगी। बच्चों, तो इस लेसन से हमें क्या शिक्षा मिलती है? इस लेसन से हमें यह शिक्षा मिलती है कि सभी व्यक्ति को अच्छे काम करने चाहिए, मन लगा के परिश्रम करके पूरी इच्छा शक्ति के साथ काम करें, समय का सही से सदुपयोग करें, आप जरूर सफल सफल होंगे। इस समय बच्चों आपका कर्म क्या है? आपका कर्म पढ़ाई है। तो समय का सही से सदुपयोग करके मन से लगन से पढ़ाई करें तो आप लोग निश्चय ही सफल होंगे, क्योंकि कर्म और समय जैसे हीरे मोती तो सभी के पास हैं। Thank you student. And next third lesson we will study in our next class. Press the bell icon and subscribe the channel.